हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप सब लोग? Welcome to study IAS. तो गाइस यहाँ पर हम लोग Indian art and culture का डिस्कशन कर रहे हैं। Nitin Singhania ने बुक लिखी है और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बुक बुक है from the view point of UPSC. तो हम यहाँ पर आज बात करेंगे चैप्टर नंबर फाइव की, जो कि है Indian music. Chapter number four तक हमने कंप्लीट कर लिया है और बहुत अच्छे से कंप्लीट करके हमने काफ़ी सारे लेक्चर्स, 15 टू 18 लेक्चर्स हम डाल चुके हैं STUDY IAS पर। आपने अभी तक वो नहीं देखे हैं तो जाकर देख लीजिए। सीक्वेंस वाइज है गाइस, तो यहाँ पर अगर आप सीक्वेंस वाइज देखते हुए आएंगे तभी आपको चीज़ें समझ में आएंगी। तो यहाँ पर आज हम बात करने वाले हैं इंडियन म्यूज़िक की, जो कि है chapter number five. Chapter number four था UNESCO world heritage sites in India, वो हमने कंप्लीट कर लिया है। So guys this course is presented by me Deepak Yadav. आगे बढ़ते हैं। तो गाइज अगर आपको Unacademy Plus सब्सक्रिप्शन चाहिए तो आप ले सकते हैं और आपको पता चल ही गया होगा हम जैसे कि डेली बात करते हैं, आपको कौन सा कोड यूज़ करना है, STUDY IAS कोड यूज़ करना है for extra discount on plus. और गाइज आपको कोई भी क्वेरीज होती हैं, कोई भी प्रॉब्लम्स होती हैं regarding your preparation, regarding Unacademy Plus subscription के किस तरीके से लेना है, ठीक है, तो फिर यहाँ पर आप हमसे ये सारे सोशल मीडिया अकाउंट्स पर जुड़कर अपनी प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट कर सकते हैं। Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, INSTAGRAM पे जुड़ सकते हैं, फेसबुक पे जुड़ सकते हैं, मेल कर सकते हैं अपनी प्रॉब्लम्स को, आपकी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट कर दी जाएगी। और यहाँ पे थ्री डायनामिक बैचेस पूरे साल के लिए यहाँ पे स्टार्ट हो गए हैं इलेवेंथ मई से, जो कि ट्वेंटी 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 से ट्वेंटी ट्वेंटी वन की तैयारी कराएंगे UPSC की, और ये इंडियाज़ के टॉप एजुकेटर्स के द्वारा यहाँ पे पढ़ाया जाएगा। तो यहाँ पर आप ले सकते हैं सब्सक्रिप्शन इनका। तो यहाँ पे बैच जो है वो यहाँ पर बाइलिंगुअल जीएस बैच कोर्स भी है, हिंदी जीएस बैच कोर्स है और साथ ही साथ यहाँ पे इंग्लिश जीएस बैच कोर्स है। तीनों मिल जाते हैं आपको। तो आपको जो भी कंफर्टेबल लगे, जहाँ भी लगे, आप वहाँ पर जा सकते हैं। और गाइज़ यहाँ पर आप Unacademy Plus सब्सक्रिप्शन लेंगे, अगर आप 24 मंथ्स का लेना चाहते हैं तो 24 मंथ्स का ले सकते हैं, 12 मंथ्स का लेना चाहते हैं तो 12 मंथ्स का ले सकते हैं। तो यहाँ पे सब्सक्रिप्शन लेते वक्त आपको यहाँ पे STUDY IAS का कोड यूज़ करना है फॉर एक्स्ट्रा डिस्काउंट। उसके बाद यहाँ पे Unacademy UPSC चैंपियनशिप भी चल रही है, यहाँ पे एनरोल कर सकते हैं अपने आप को यहाँ पर फॉर फ्री। सो गाइज अब हम बात करते हैं अपने चैप्टर नंबर फाइव की, जो कि हो है हमारा इंडियन म्यूज़िक। पहले इंट्रोडक्शन देखेंगे, फिर थोड़ी बहुत वहाँ की हिस्ट्री, इतिहास देखेंगे अपनी म्यूज़िक का, उसके बाद गुरुकुल सिस्टम के बारे में जानेंगे। तो ऐसे ही थोड़ी बहुत चीज़ें कवर करते करते हम जल्द से जल्द इस चैप्टर को भी ख़त्म करने वाले हैं। सो गाइस जो म्यूज़िक है वो सोल है, किसी भी कल्चर की आत्मा है। इंडिया जो है वो बहुत ही टाइम से यहाँ पे पॉज, बहुत टाइम से यहाँ पे म्यूज़िक को फॉलो कर रहा है और शुद्ध म्यूज़िक को फॉलो कर रहा है। जो म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट्स हैं जैसे कि सेवन होल्डेड फ्लूट, ठीक है, सेवन होल्डेड फ्लूट जो बांसुरी होती है, रावण हता, ये सब रिकवर करे गए हैं किससे? इंडस वैली सिविलाइजेशन की साइट से। ठीक, इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में अगर जानना है तो आपको चैप्टर वन जाके देखना होगा। चैप्टर वन में हमने फुली डिस्कस कर रखा है इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में।
और यहाँ पर हमने देखी है लिटरेरी ट्रेसेस देखे हैं म्यूज़िक के। म्यूज़िक के क्या देखे हैं, कथाओं में जो म्यूज़िक चलते थे, रामायण में जो म्यूज़िक चलते थे, ये सब पहले के टाइम पे जो सारी चीज़ें कथाएँ वगैरह थी, इसमें किस टाइप के म्यूज़िक चलते थे। तो म्यूज़िक हम कहाँ से देख रहे हैं, लिटरेरी से, यहाँ से। फॉर द फर्स्ट टाइम यहाँ पे हमने कब देखा है, बिल्कुल फर्स्ट टाइम जो म्यूज़िक कब देखा है, 2000 साल पहले, वो भी वैदिक टाइम्स में, ठीक। फर्स्ट रेफरेंस जो है म्यूजिकल थ्योरी का वो कहाँ पर डिस्कस करा गया है, भारत नाट्यशास्त्र में यहाँ पर फर्स्ट रेफरेंस आया है म्यूजिकल थ्योरी का। ये हो जाता है हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्योंकि यहाँ पे फर्स्ट, एकदम फर्स्ट टाइम जो म्यूजिक के बारे में डिस्कस हुआ है वो हुआ है भारत नाट्य शास्त्र में, जो कि रिटर्न करी, लिखी गई है और कंपाइल्ड करी गई है बिटवीन 200 बीसी से लेके 200 एडी के बीच में। सो गाइज ये हो जाता है हमारे लिए इंपॉर्टेंट। उसके बाद हम जानेंगे इतिहास के बारे में INDIAN MUSIC के, हिस्ट्री ऑफ INDIAN MUSIC, कैसी हिस्ट्री थी वहाँ की। जो रिचुअलिस्टिक टाइप के म्यूजिक होते हैं ये डिस्प्ले करे गए थे लेटर वैदिक पीरियड में, ठीक। किस टाइप के म्यूजिक, जो ये टाइप के रिचुअलिस्टिक टाइप के म्यूजिक होते थे इसे क्या कहते थे हम लोग, संगम, जिसमें इन्वॉल्व होते थे चैंटिंग ऑफ वर्सेस, जिसे वर्स कहते हैं ना, वर्सेस हुआ, हुआ करते थे इन म्यूजिक में, जो कि यहाँ पे जो यूजुअली सेट करे गए थे फॉर म्यूजिकल पैटर्न्स के लिए। और जो यहाँ पर एपिक्स वगैरह थे, एपिक्स यानी कि जो कथाएँ वगैरह, महाभारत वगैरह, ये सारी चीज़ें थी, यहाँ पे ये लोग इसी टाइप के म्यूजिक्स को यहाँ पर चलाते थे और इन टाइप को क्या कहते थे हम लोग, जातिगण, ठीक है। इन टाइप्स के म्यूजिक को जो एपिक्स में यूज़ करी जाती थी, जो म्यूजिक यूज़ करे जाते थे उसे हम क्या कहते हैं, जातिगण, ठीक। जो फर्स्ट वर्क है वो क्लैरिफाई करता है, एलोबरेट करता है सब्जेक्ट ऑफ म्यूजिकोलॉजी। हमने जैसा भी पढ़ा था कि सबसे पहले हम लोगों को म्यूजिक के बारे में कहाँ दिखाया है, वो दिखाया हमें भारत नाट्य शास्त्र में, ठीक है, जो कि कंटेन करता है बहुत सारे इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं उसके अंदर म्यूजिक के ऊपर, स्पेशली, स्पेशली उसके, उसमें जो है आइडेंटिफाई करते हैं ऑक्टेव के बारे में और 22 कीज़ के बारे में उस बुक के अंदर बताया हुआ है, भारत नाट्य शास्त्र में बताया गया है। और जो ये 22 कीज़ हैं इन्हें रिकॉग्नाइज करा गया है, श्रुतिज और श्रुतु, श्रुतिज भी कहते हैं, ठीक। इन दोनों के बारे में अभी हम जानेंगे ये होते क्या हैं। ये होता है ग्रेडेशन ऑफ पिच। पिच जो होती है ना, ऊंची नीची जो पिच होती है, हाई पिच लो पिच, वो उसके ऊपर उसके बारे में है, उसका जो वर्गीकरण होता है, उसको डिवीजन होता है, उसे कहते हैं श्रुति। इसके बारे में अभी हम आगे पढ़ेंगे। सो आगे चलते हैं। अभी हम, अभी हमारी हिस्ट्री चल रही है, हिस्ट्री ऑफ INDIAN MUSIC के बारे में बात, बात ही कर रहे हैं। अब एंशिएंट और अर्ली मिडीवल पीरियड के टाइम पे हम लोगों ने क्या एविडेंसेस देखे हैं, गुरुकुल्स। वहाँ पे हम लोगों ने एंशिएंट और अर्ली मिडीवल पीरियड के टाइम पर गुरुकुल्स देखे हैं। गुरुकुल्स क्या होते हैं आप लोगों को पता है, आश्रम जो होते हैं, हर्मिटेज सिस्टम जो होते हैं, ठीक है, जहाँ पर स्टूडेंट्स लोग रहते हैं, ठीक है, स्टूडेंट्स रहते हैं, टीचर रहते हैं, और यहाँ पर टीचर जो है यहाँ पे ट्रेन करते हैं अपने स्टूडेंट्स को, जैसे होते हैं ना ऋषि मुनि होते हैं और वहाँ पर बच्चों को ट्रेन करा जाता है जाकि उन्हें मास्टर बना दिया जाए म्यूज़िक की कला में।
जो गुरुकुल सिस्टम है उसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं किस तरीके से होता था। आप लोगों को पता भी होगा, आपने कार्टून्स वगैरह में देखा होगा। अभी रामायण आई थी अभी कुछ टाइम पहले, आपने देखी होगी। जो लव कुश होते हैं उन्हें भी, लव कुश को भी यहाँ पर गुरुकुल में ही वो अच्छी तरीके से ट्रेन करा जाता है, आप देख सकते हैं वहाँ पर भी। फिलहाल यहाँ पे गुरुकुल सिस्टम के बारे में जान लेते हैं। इसे हम लोग आश्रम भी कहते हैं। हर्मिटेज सिस्टम यानी आश्रम, वो एक ही एक ही बात हो गई। जो हर्मिटेज कहते हैं, तपोवन जिसे कहते हैं, तप, तपस्या वगैरह करते हैं, या आश्रम उसे भी कह सकते हैं। और यहाँ पर गुरु शिष्य का जो है वो ट्रेडिशन यहाँ पे प्रस्तुत किया जाता है, ठीक। उसके बाद एंशिएंट पीरियड में जो टीचर्स और मास्टर्स हुआ करते थे, इन्हें ये बहुत ही ज़्यादा, ये ऋषि मुनि हुआ करते थे या फिर बहुत ज़्यादा ज्ञान गुण होते थे, ज्ञानवानी होते थे, ठीक है, इनमें ज्ञान बहुत होता था। और जो स्टूडेंट्स होते थे वो अगर उन्हें हर्मिटेज में बारह साल रहना पड़ता था, आश्रम में बारह साल रहना पड़ता था, और नॉलेज को वो उस सब प्राप्त करते थे जो कि मास्टर द्वारा, ठीक है, टीचर द्वारा जो दी जाती थी। हर्मिटेज को पैट्रोनेज कौन देता था, ठीक है, किसके द्वारा चलता था? बड़े बड़े किंग्स जो है उसे पैट्रोनेज करते थे, और वेल्दी, बहुत बहुत अमीर पर्सन, अमीर लोग सोसाइटी के समाज में जो धनवान लोग थे वो लोग बहुत ज़्यादा यहाँ पर इसको पैट्रोनेज देते थे। जो ऑल स्टूडेंट्स, सब स्टूडेंट्स वहाँ पर आते थे, चाहे वो कोई प्रिंस हो, चाहे वो राजकुमार हो, चाहे वो साधारण नागरिक हो, कॉमनर हो, ठीक है, यहाँ पे सब लोग साथ में रहते थे और सबके साथ बिल्कुल सेम ट्रीटमेंट होता था, कोई यहाँ पे भेदभाव नहीं था, नो डिस्क्रिमिनेशन, इस तरीके के गुरुकुल्स हुआ करते थे, ठीक। अभी हम बात करते हैं एनाटॉमी ऑफ INDIAN MUSIC की। तो गाइज एनाटॉमी क्या, यानी कि म्यूजिक का बॉडी स्ट्रक्चर कैसे होता था, ठीक है, म्यूजिक बजाया कैसे जाता था, उसमें राग, ताल, स्वर के बारे में अब हम पढ़ाई करेंगे, ठीक, ये भी हमारे इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अब एनाटॉमिक जो INDIAN MUSIC था, यहाँ पे इसके मेन पिलर्स थे, वो भी तीन मेन पिलर थे इंडियन क्लासिकल म्यूजिक का। वो थे राग, सबको पता है, ताल, स्वर, ठीक, ये तीनों के बारे में सबको पता है। तो पहले हम स्वर के बारे में जानते हैं। एंशिएंट पीरियड में जो टर्म स्वर है, ठीक है, इसे एसोसिएट किया गया था रेसिटेशन, वेदास की रेसिटेशन से यहाँ पे इसे एसोसिएट किया गया था। रेसिटेशन क्या होती है, कविता के जो पार्ट होते हैं वेदास में, वहाँ से ये वर्ड स्वर निकाला गया है। टाइम के साथ साथ जो टर्म है ये, इसे यूज़ करने लगे वो लोग नोट को डिफाइन करने के लिए। नोट जो होता है, नोट उसे भी हम कहते हैं स्वर। पैसों वाला नोट बिल्कुल नहीं, नोट और स्केल डिग्री जो होता है कॉम्पोजिशन में, इसको हम लोग स्वर, इसको हमने स्वर को बाद में क्या कहने लगे हम, नोट्स, ठीक, आपने सुना भी होगा नोट्स के बारे में। फिर उसके बाद बात करते हैं जो नाट्य शास्त्र है, यहाँ पे भारत को डिवाइड करा गया है स्वराज में, जो कि 22 नोट्स स्केल है, ठीक, 22 नोट्स स्केल हैं, जिसमें से करेंटली जो अभी की बात कर रहे हैं, जो नेशनल सिस्टम है हिंदुस्तानी म्यूजिक का, ये डिफाइन करा जाता है इन यहाँ पर इन संक्षिप्त स्वरों से। कौन कौन से हैं? सारे गामा पाधा नी, ठीक है, ये तो मेन है, इन, इनके बारे में भी आपको पता होगा। इन सबको अगर हम साथ में कुछ क्या बोलते हैं, ये जो पूरे के पूरे जो बारह यहाँ पे स्वर हैं, इनको अगर वो सॉरी बारह कह रहा हूँ, यहाँ पर जो सात स्वर हैं, इन सबको साथ में हम टुगेदर क्या कहते हैं, सप्तक या फिर सरगम, ठीक। अब हम बात करते हैं आगे की। तो यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि जो पिच होती है, जैसे कि अभी हमने पढ़ा था स्वर के बारे में, सारे गामा पाधा नी, इन सबको साथ में क्या कहते हैं, सप्तक। लेकिन यहाँ पे पिच के बारे में बात हो रही है। पिच क्या होता है? पिच जिसे हम कहते हैं सुर, ऊंचे या नीचे सुर कहेंगे, ऊंचा पिच में गाओ तो ऊंचा जाएगा, हायर टोन जाएगी, नीचे पिच में गाओ तो पिच वो होती है हमारी, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम पिच के बारे में बात करेंगे। पिच और जो हमारे स्वर हैं, किस स्वर का, जैसे सारे गामा पाधा नी ऐसे है ना, इनके नेम क्या हैं, इनके पिच के नेम क्या हैं और ये इनके क्या फंक्शन है, म्यूज़िक के अंदर क्या काम करते हैं ये, इन चीज़ों के बारे में। जो हमारा सा है, इसका जो नेम है वो है सदजा, सदज। क्या फंक्शन है इसका? टॉनिक का काम करता है। रे जो है वो ऋषभ कहते हैं हम लोग, सुपर टॉनिक का काम करता है म्यूज़िक में। गा जो है वो मीडियंट है, गंधरा से आया है, मीडियंट का काम करता है। माँ जो है वो मध्यम से आया है, मध्यम से, ये सब डोमिनेंट का काम करता है। पा जो है वो पंचम से आया है, डोमिनेंट का काम करता है। धा जो है धैवत से आया है, जो कि सब मीडियंट का काम करता है। नी जो है निषाद से आया है, जो सब टॉनिक का काम करता है। हमने इन चीज़ों के बारे में जाना। अब हम आगे चलते हैं। आगे अभी हमारा यही चीज़ कंटिन्यू होती है स्वर के बारे में ही। जो स्वर हैं ये अलग अलग श्रुतिज़ में डिफर करे जाते हैं, ठीक है। डिफरेंट डिफरेंट श्रुतिज़ में यहाँ पे देखे जाते हैं। श्रुति क्या होती है, मैंने जैसे कि आपको बताया था, स्मॉलेस्ट ग्रेडेशन ऑफ पिच। अब ये क्या होता है, वर्गीकरण जो होता है, भाग बटे हुए होते हैं ना, smallest gradation of pitch. Pitch क्या होती है, हाई पिच, लो पिच, तो उन्हें कहते हैं हम लोग श्रुति, जो कि एक ये फ्रीक्वेंसी की क्वालिटी को दर्शाते हैं। यहाँ पर 22 श्रुति हैं और या फिर माइक्रोटोन हैं, जिसमें से जो है 12 जो हैं वो सिर्फ ऑडिबल हैं। 12 श्रुति, यहाँ पे 22 श्रुति में से 12 श्रुति हम लोगों को सुनाई देती हैं, और जो बाकी 12 हैं उसमें से 7 जो हैं वो शुद्ध स्वराज हैं और 5 जो हैं वो विकृत स्वराज हैं, ये ऑडिबल नहीं है, ठीक। उसके बाद स्वर के बाद आता है राग। राग के बारे में भी अक्सर लोगों को मालूम ही होगा। अब जो वर्ड राग है ये कहाँ से आया? संस्कृत वर्ड रंज से लिया गया है, जिसका मीनिंग है डिलाइट, खुश कर देना, उनको हैप्पी कर देना, खुश कर देना, एक ही बात है, और पर्सन को सेटिस्फाई करना। इस राग का ये काम होता है। जो राग होता है यानी मेलोडिक म्यूजिक, मेलोडी जो म्यूजिक होती है, ठीक है, मेलोडिक म्यूजिक बहुत जो क्या कहते हैं ना, मधुर गीत जो होता है, ठीक है, वो राग के थ्रू बनाया जाता है। जा और ताल जो है ये बेसिस होता है रिदम का।
ठीक। अब यहाँ पे ईच जो मेलोडिक स्ट्रक्चर है राग का, ये बहुत ज़्यादा सिमिलर है हमारे पर्सनैलिटी सब्जेक्ट या फिर मूड से। हमारी मूड से बहुत ज़्यादा सिमिलर है। हमारा मूड जो है वो बदल जाता है म्यूज़िक सुनकर, ठीक। अब उसके बाद हम बात करते हैं जो बेसिक एलिमेंट्स हैं वो जो कि बहुत ज़्यादा नेसेसरी हैं राग को वर्किंग करने के लिए, ठीक है, राग को काम करने के लिए जो बहुत ज़्यादा बेसिक एलिमेंट हैं, जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। और ये जो नोट हैं ये किसके ऊपर यहाँ पर जो बेस्ड हैं, अभी हम उनके बारे में बात करेंगे। ये जो according to the number of notes, numbers को देखते हुए राग में यहाँ पे जो तीन मेन जातिज और कैटेगरीज को हमने बताया गया बताया है यहाँ पर, यानी कि ये तीन कैटेगरीज हैं राग की। पहली है ओडव ओडावा राग, जिसे हम कहते हैं पेंटोनिक राग, इसके अंदर पांच नोट हैं। शदव राग जिसे कहते हैं हेक्साटोनिक राग, जिसमें छह नोट्स हैं। संपूर्ण राग जिसे कहते हैं हेप्टाटोनिक राग, जिसमें सात नोट्स हैं, ठीक। इन सब के बारे में आपको पता चल गया। पांच किस्में हैं, छह किस्में, सात किस्में, नेम आपको याद होने चाहिए। अब यहाँ पे तीन मेजर टाइप्स हैं राग के और राग भेद के। अब पहले हम वो थी कैटेगरीज, अब टाइप्स हैं राग के। पहला है शुद्ध राग। अब ध्यान से सुनना, ये जो तीन राग हैं इंपॉर्टेंट है। शुद्ध राग क्या है? ये ऐसा राग है जिसमें अगर कोई भी नोट, कोई भी स्वर अगर एब्सेंट हो जाता है, नहीं होता है उसमें, और ये कॉम्पोजिशन को अगर प्ले करते हैं तो इसका जो नेचर और फॉर्म है ये नहीं बिगड़ेगी, ये बिल्कुल सेम, बिल्कुल डज नॉट चेंज, यानी कि कुछ भी इसमें चेंज नहीं आएगा, जैसा था वैसी रहेगा, ठीक। यानी ये शुद्ध राग है। अब यहाँ पर छयालाग राग में क्या होता है, इस राग में अगर कोई भी नोट, इफ एनी नोट यहाँ पे अगर प्रेजेंट नहीं है, ठीक है, मतलब यहाँ भी एब्सेंट हो जाता है, तो इसका नेचर और फॉर्म चेंज हो जाएगी, ये इसमें बदलाव आ जाएगा। लेकिन शुद्ध राग में बदलाव नहीं आएगा क्योंकि भाई वो शुद्ध है। <laughs> उसके बाद आता है हमारा संकीर्ण राग। अब जो ये राग है यहाँ पर कॉम्बिनेशन है दो और दो से ज़्यादा राग का, ठीक। यहाँ पे जो हर एक राग है इसके खुद के बेसिक पांच बेसिक टोन्स हैं। पहले हम बात कर ले रहे हैं जो किंग कहलाता है, किंग राग जो होता है, प्रिंसिपल नोट जिसे हम कहते हैं, प्रिंसिपल नोट जो सबको बिल्ड करता हुआ चलता है, यानी एक बेस जो होता है उसे हम कहते हैं वाणी। और जो सेकंड, हमारा सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट राग है वो है समवाणी, ठीक है गाइस, आगे चलते हैं हम लोग। और फिर जो ऑल द अदर नोट्स, यानी कि इन सब के अलावा समवाणी और समवाणी के अलावा जो बाकी सारे नोट्स के, क्या कहलाते हैं, अनुवाणी। और आखिरी में जो नोट्स जो कि प्रेजेंट नहीं होते हैं कॉम्पोजिशन में, ठीक है, यहाँ पे हम सारी नोट्स की बात कर रहे हैं। अभी हमने बताया था ना जो एवरी राग यानी कि सारे राग हैं उन सब के पांच बेसिक नोट्स हैं इसमें, और संकीर्ण राग के अंदर दो या दो से ज़्यादा राग्स हैं, तो बाकी जो बचे हुए हैं और जो कि प्रेजेंट नहीं है उन्हें हम कहते हैं विवाणी।
और उसको देखते हुए अगर हम बात करें जो एसेंट ऑफ द नोट्स की बात करें, यानी कि जब नोट्स हायर होगी, ठीक है, यानी कि जब आप गाओगे तो आवाज़ आपकी नीचे से हायर होती हुई चली जाएगी। जैसे सा रे गा मा पा धा नी, नी पे जो है वो सा से लेके नी पे जो है वो आपकी जो टोन है वो हायर हो जाएगी, नोट जो है जो आपकी स्वर है वो हायर हो जाएंगे, बहुत ज़्यादा हाई लेवल पे पहुंच जाएंगे, तो उसे हम कहते हैं अरोह। ऐसे ही अगर डिसेंट कब होंगे, जब यहाँ पर हम लोग धा धा पा मा गा रे सा, ठीक, तो क्या होगा आपके नोट जो है वो लोअर हो जाएंगे, जैसे डिसेंडिंग ऑर्डर में हो जाएंगे। यहाँ पे असेंडिंग ऑर्डर में यानी एसेंट तेजी से हायर नोट पे चले जाएगा, डिसेंट मतलब लोअर नोट पे आ जाएगा, ठीक। इनके आरोह और अवरोह का बहुत ज़्यादा काम कर काम है आगे भी, तो आपको ये दोनों इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ये आपको इनके बारे में जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था, याद रखना है गाइज इनके बारे में। फिर उसके बाद यहाँ पे 72 मेलाज हैं और पेरेंट स्केल्स हैं, ठीक है, यानी जो डोमिनेट कर डोमिनेट करते हैं और, और चीज़ों को, जिस पर राग जो है, राग वो बेस्ड है किस पर, 72 मेलाज पे, जो कि हैं जिसमें से 6 जो मेन राग हैं, ठीक है, हिंदुस्तानी म्यूज़िक रेपर्टॉयर में। रेपर्टॉयर क्या होता है, यानी हिंदुस्तान का जो हमारा ये गीत का जो खजाना है ना, खजाना, ठीक है, और उसमें जो 6 मेन राग हैं, अभी हम उनकी बात कर रहे हैं। And all of these are time and season specific. जो ये भी सारे जो छः के छः मेन राग हैं ये अपने टाइम और सीज़न पर गाए जाते हैं। टाइम उनका सीज़न एक स्पेसिफिक सीज़न होता है, ठीक है, और जो कि एक पर्टिकुलर इमोशन को इवोक करते हैं। जैसे कि यहाँ पर अब हम राग, टाइम, सीज़न, मूड की बात करें तो राग जो है पहला है भैरव, 6 राग हैं वो ये हैं हमारे। पहला है भैरव राग, जो किस टाइम पे गाया गाया जाता है, डॉन, यानी सूर्य, मतलब जब सूर्य निकल रहा हो तब, ठीक है, सीज़न कोई भी सीज़न हो, मूड जो है वो पीस का हो जाएगा, वाह। फिर उसके बाद आता है हिंडोल, ये किस टाइम पे, मॉर्निंग के टाइम पे। सीज़न कौन सा, स्प्रिंग। ये क्या दर्शाएगा, किस टाइप का मूड दर्शाएगा, यंग कपल की स्वीटनेस, वाह। दीपक, मेरा नाम आ गया तो <laughs> तो राग आया दीपक। जब आप यहाँ पर दीपक किस टाइम पे गाया जाएगा, नाइट के टाइम पर, रात के टाइम पे, ठीक। सीज़न कौन से, गर्मियों के टाइम पे, मूड कंपैशन। फिर आता है मेघ, लेट नाइट को, रेनी डेज में, मेघ से समझ ही गए होंगे बादल, बरसात के टाइम पे गाया जाता है। कैसा मूड होता है, करेज। श्री कौन सा है, इवनिंग के, शाम के टाइम पे यहाँ पर ये म्यूज़िक का टाइम होता है, और विंटर के टाइम पर ये ज़्यादा स्पेसिफिक रहेगा, और जो यहाँ पे ग्लैडनेस मूड आपका दर्शाएगा। मालकोश की बात करें तो ये मिडनाइट में, आधी रात में, विंटर के टाइम में वीर और ब्रेव का मूड यहाँ पर हो जाता है। तो हमने अभी 6 यहाँ पर पढ़ लिया, 6 राग के बारे में, जो 6 मेन राग्स हैं। अब राग के बारे में तो हमने कंप्लीट कर लिया। एनाटॉमी ऑफ INDIAN MUSIC में हमने स्वर के बारे में पढ़ लिया, स्वर क्या है, स्वर के सब कुछ पढ़ लिया हमने, पिच क्या है, कौन सा स्वर सारे गामा पाधानी, कौन सी पिच के नेम है, ठीक। राग के बारे में पढ़ लिया, शुद्ध राग, छैलग राग, संकीर्ण राग, उसके बारे में पढ़ लिया। टाइम देख लिया हमने कौन सा किस चीज़ किस टाइम पर स्पेसिफिक रहेगा। अब बात करते हैं हम लोग ताल की। ताल पे आ जाते हैं। ताला नहीं, ताला लिखा है, ताला, हाँ ताल मतलब जो इंग्लिश में लिखा है वह ताला लिखा है, लेकिन हिंदी में तो हम ताल बोलेंगे। तो अब ताल में हम देखते हैं क्या बात है। अब हम लोग गाइस बात करते हैं ताल के बारे में। ताल क्या होते हैं? जो बीट्स होती है ना, बीट, बीट के ऊपर गाने बजते हैं, जो बीट का ग्रुप होता है उसे हम कहते हैं ताल। ये रिथमिक्स, रिथमिक साइकिल्स में रेंज करती हैं, तीन से लेके 108 बीट्स तक होती हैं। और जो यूनिक पॉइंट है ताल के कंसेप्ट के पीछे वो है कि ये बिल्कुल इंडिपेंडेंट हैं म्यूज़िक में और इनके खुद के डिविजन्स हैं। बहुत सारे म्यूजिकोलॉजिस्ट में बहस हुई, ठीक है, बहुत सारे यहाँ पे म्यूजिकोलॉजिस्ट में बहस हुई कि यहाँ पर सौ से ज़्यादा ताल होते हैं, लेकिन सिर्फ और सिर्फ तीस जो हैं, तीस सौ से कहा तो बहस तो हुई है खूब कि सौ से ज़्यादा ताल होते हैं, लेकिन तीस ताल जो हैं वो सिर्फ हमें करेंटली हम लोग जानते हैं। तीस ताल के बारे में ही हम लोगों को पता है आउट ऑफ हंड्रेड, जिसमें से जो टेन से लेके ट्वेल्व, दस से बारह ताल ताल का यूज़ करते हैं। और जो ये डिफरेंट काइंड्स ऑफ रिकॉग्नाइज्ड और यूज्ड ताल्स हैं वो कौन कौन सी हैं? दादर, दादरा, खरबा, रूपक, एक ताल, झपताल, तीन ताल, चौताल। भैया मैं तो बेहोश हो जाऊंगा यार, ऐसे ऐसे नाम आ रहे हैं। <laughs> गाइस आप लोगों को नाम बहुत टिपिकल टिपिकल है और आपको बहुत अच्छे से कवर करना होगा। मैं पूरा का पूरा मैं मैं तो कोशिश कर रहा हूँ कि अपने बहुत बेहतरीन से बेहतरीन आपको कंटेंट दे पाऊँ, बहुत क्वालिटी कंटेंट दे पाऊँ, ताकि आपको बुक को इतने ज़्यादा बुक को देखना ना पड़े, क्योंकि बुक देख देख के दिमाग ख़राब हो जाएगा। इस वजह से यहाँ पर मैं कोशिश कर रहा हूँ कि ज़्यादा से अच्छे से अच्छा कंटेंट आपको दे सकूँ, सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें इसमें दे सकूँ। तो देखते हैं, अभी हम वापस चलते हैं अपने पे। तो यहाँ पर हमने ताल के बारे में पढ़ लिया, जो कि डिफरेंट काइंड्स ऑफ ताल कौन कौन सी हैं, दादरा, खरबा, रूपक, एक ताल, झपताल, तीन ताल के बारे में तो सुना ही होगा, ठीक। लेकिन जो इसमें से म्यूज़िक कंपोजर्स होते हैं वो सिर्फ ज़्यादातर तीन ताल का इस्तेमाल करते हैं, जो कि सिक्सटीन बीट से जानी जाती है, ठीक। जैसे मैंने अभी आपको बताया था, तीन ताल के बारे में आपको पता ही होगा। अब बात करते हैं रास की। इंग्लिश में यार कितना अजीब लिखा जाता है ना हिंदी, रास का लिखा है, इंग्लिश में लिखेंगे तो रसा, ताल को लिखेंगे तला, ताला। चलो यहाँ पे खैर अब आते हैं हम लोग रास के ऊपर। रास क्या होता है? अब जो रीज़न है क्रिएशन ऑफ रागास के, राग्स के पीछे, अब मैं देखो मुंह से रागास निकल गया ना, राग जो होता है, राग के पीछे जो यहाँ पे एक रीज़न है जो ये राग कब क्रिएट होने के पीछे क्या रीज़न है कि यहाँ पे एक इमोशनल रिस्पॉन्स मिलता है परफॉर्मर से और ऑडियंस के ऊपर, ठीक है। हम लोग जो है म्यूज़िक सुन के कभी कभार इमोशनल हो जाते हैं ना, और इमोशंस कैसे होते हैं, इमोशंस भी अलग अलग होते हैं, कभी गुस्से वाला, कभी काम, ठीक है। तो ऐसे ऐसे यहाँ पर इमोशंस चेंज हो जाते हैं। और जो ये इमोशंस हैं ये इवोक होते हैं सिंगिंग और playing of instruments are called rasas, ठीक। जो यहाँ पर इंस्ट्रूमेंट्स को बजाया जाएगा, जो उससे धुन निकल के आएगी, जो हमें इमोशनली यहाँ पर इमोशनल कर, बिल्कुल इमोशनल कर देगी, उसे हम कहते हैं रसास, ठीक। इमोशनल से रिलेटेड है हमारा रसा, हमारी जो इमोशनल रिस्पॉन्स है उसे ताज़ा कर देती है। और जो रसा है, ये रास है, यहाँ इसे एस्थेटिक डिलाइट भी कहा जाता है, क्योंकि ये इमोशनल यहाँ पे जो है इमोशन को डायरेक्ट अटैक करती है। सबसे पहले यहाँ पर, सबसे पहले नहीं, पहले जो है ये आठ रास थे, ठीक है, एट रास थे, फिर उसमें एक और ऐड हो गया जिसका नाम है शांता रास, और फिर ये क्या एक ऐड हो गया तो ये हो गए नाइन रास, जिसे कहते हैं नौरस। और कौन कौन से हैं अब इनकी बात करते हैं हम लोग यहाँ पे। अब जो ये ऐसे ऐसे म्यूज़िक अगर बजेंगे, ठीक है, ये जो रास हैं, ऐसे ऐसे अगर रास बजेंगे तो ऐसा ऐसा आपका मूड चेंज होगा, ठीक है। तो अभी हम बात करते हैं, अगर हमारा श्रृंगार, ठीक है, श्रृंगार रास बजता है तो लव का मूड हो जाएगा, हास्य रास बजता है तो लाफ्टर, करुण रास बजता है तो पैथोस, रौद्रवास बजता है तो एंगर, भयानक, भयानक से खुद ही पता चल गया हॉरर, डरावने, अगर डरावनी टोन बजेगी भाई साहब तो डर ही जाओगे, ठीक है। वीर समझ गए, वीर रास अगर बजेगा तो ब्रेवरी, अद्भुत बजेगा तो वंडर, विभत्सा बचेगा तो डिस्गस्ट, शांत यानी कि पीसफुल, काम, शांति हो जाएगा आपका मूड, यानी आपको इमोशनली जो इमोशनली फील करा सके उसे कहते हैं हम लोग रास। अब रास के बाद आती है बात थाट के ऊपर। अब ये थाट क्या होता है भाई, बहुत सारी चीज़ें पढ़ ली, बहुत कन्फ्यूजन पैदा हो रहा है दिमाग में, बिल्कुल नहीं, कन्फ्यूजन ही पैदा नहीं करना है गाइस, प्रॉब्लम्स हो तो आप ज़रूर पूछें और नोट्स बनाते रहेंगे तो कोई कन्फ्यूजन नहीं होगा। स्टार्टिंग में पढ़ने पे लगता है, स्टार्टिंग में हमें भी लग रहा था, बट लेकिन पढ़ते पढ़ते अब समझ में आने लगेगा गाइस, तो आपको नोट्स ज़रूरी हैं बनाने। तो थाट के बारे में पढ़ते हैं अब हम लोग। यार भाइयों लेक्चर लंबा हो जाएगा, थाट जो है हम लोग नेक्स्ट अपने लेक्चर में कवर करेंगे, ठीक। थाट, समय और बाकी कंपोनेंट्स राग के वो हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में कवर करेंगे और कोशिश करेंगे इंडियन म्यूजिक को जल्द से जल्द ख़त्म कर दें और क्वालिटी कंटेंट देके आप लोगों को बिल्कुल हेल्प कर सकें indian art and culture में।
तो गाइज़ आ जाते हैं हम लोग अपना लेक्चर को एंड करते हैं, जिस तरीके से एंड करते हैं वहीं पर आ जाते हैं। आपको Unacademy Plus सब्सक्रिप्शन चाहिए तो बिल्कुल ज़रूर लीजिए, और आपको पता है कौन सा कोड यूज़ करना है, STUDY IAS कोड यूज़ करना है ताकि एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाए भैया। और उसके बाद अगर आपको कोई भी क्वायरीज़ होती है, ठीक है, अपनी प्रिपरेशन से रिलेटेड या किसी भी लेक्चर से रिलेटेड यहाँ पर, और या फिर आपको Unacademy Plus सब्सक्रिप्शन से कि किस तरीके से लें सब्सक्रिप्शन, कैसे लिया जाता है, तो आप यहाँ पर हम सबसे यहाँ पर इतनी सारी जगह यहाँ पर सोशल मीडिया पर जुड़कर कांटेक्ट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, इंस्टा से जुड़ सकते हैं, फेसबुक से जुड़ सकते हैं, मेल कर सकते हैं अपनी प्रॉब्लम्स को, आपकी प्रॉब्लम्स को पूरी तरह से सॉर्ट आउट करा जाएगा। उसके बाद यहाँ पर तीन डायनामिक बैचेस चल रहे हैं, पूरी साल की तैयारी कराएंगे आपकी UPSC CSE के लिए। 2020 से लेकर 2021 की इलेवेंथ में से स्टार्ट हो चुके हैं, तो किस बात की देरी है भाई, यहाँ पर जल्दी से प्रिपरेशन के लिए आप भी ले सकते हैं कोर्स कोई सा भी। तो यहाँ पे जो प्रिपरेशन चल रही है इसके तीन बैच चल रहे हैं। तो अगर आपको बाइलिंगुअल हिंदी प्लस इंग्लिश देखना है तो आप यहाँ पर ये वाला ले सकते हैं कोर्स। हिंदी में देखना है प्योर हिंदी में तो आप यहाँ पे इस ये वाला कोर्स ले सकते हैं, और इंग्लिश में देखना है प्योर इंग्लिश में तो आप यहाँ पर ये वाला कोर्स ले सकते हैं। तो गाइस कहीं पे भी आप यहाँ पर जुड़ सकते हैं जिसमें आपको कंफर्टेबल लगे और वो वो वाला कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। और आपको सब्सक्रिप्शन लेते वक्त ध्यान रखना है, चाहे आप ट्वेंटी फोर मंथ्स का लें या आप ट्वेल्व मंथ्स का लें, ठीक है, ये आपके ऊपर है। अगर आप कोई से भी मंथ्स का लेते हैं, ट्वेंटी फोर मंथ्स का या फिर ट्वेल्व मंथ्स का, तो अगर आप यहाँ पे कोर्स ले रहे होंगे और अगर आप इस कोड यूज़ करेंगे STUDY IAS का, तो गाइज़ आपको यहाँ पर डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। तो don't forget to use the code STUDYIAS। UPSC की चैम्पियनशिप चल रही है UNACADEMY पर, तो उसके लिए एनरोल कर लीजिए, ये फ्री है बिल्कुल, तो आप जाके एनरोल कर सकते हैं। तो गाइज़ होता है आज का हमारा यहाँ पर लेक्चर ख़त्म। मिलेंगे आप लोगों से नेक्स्ट लेक्चर में और इंडियन म्यूज़िक को कंटिन्यू करेंगे। आज के लिए बाय बाय।